दोस्तों अपडेट है motorola की तरफ से। Motorola लेके आने वाला है मोटो रेजर जो पिछले साल आया था उसका सक्सेसर, उसका अगला वर्जन, जिसमें एक्सपेक्ट किया जा रहा है 5G होगा। स्नैपड्रैगन 765G का प्रोसेसर एक्सपेक्ट किया जा रहा है। रियर कैमरा 48 मेगापिक्सल का होगा, फ्रंट कैमरा 20 मेगापिक्सल का और 2800 मिली एम्प आवर की बैटरी होगी। ये सब एक्सपेक्टेशन है, अभी तक motorola ने कहा नहीं है, पर एक्सपेक्ट किया जा रहा है स्लाइटली लॉन्गर होगा, थोड़ा लंबा होगा उससे और थोड़ा थिक भी होगा पिछले अपने प्रीडिसेसर से, मतलब पिछले साल के मोटो रेजर से, और 15 ग्राम हल्का भी होगा पिछले साल से। एंड्रॉयड 10 हमें देखने को मिलेगा इस डिवाइस में। और प्राइस और अवेलेबिलिटी, दाम कितना होगा और कब से मिलना शुरू होगा, ये सब कंपनी रिवील करेगी, मतलब motorola रिवील करेगा 9 सितंबर को। देखते हैं कैसा रहता है ये फ़ोन, कैसा परफॉर्म करता है। जो जो भी अपडेट्स होंगे मैं आपको देता रहूँगा। बढ़ते हैं अगले अपडेट की तरफ। दोस्तों अपडेट है apple से रिलेटेड। apple इस साल बहुत सारे प्रोडक्ट्स लेके आने वाला है। सबसे पहले हमें देखने को मिलेगा दो नए apple वॉचेज़, जिसमें से एक Apple Watch Series 5 का सक्सेसर होगा, मतलब उसके बाद का होगा, और दूसरा जो आएगा वो Apple वॉच सीरीज़ 3 को रिप्लेस करेगा, मतलब थोड़े कम दाम में देखने को मिलेगा। iPad pro तो आएगा ही, और रिपोर्ट्स के मुताबिक चार आईफोन्स लॉन्च होने वाले हैं, जिसमें सब के सब OLED display में आएंगे, जिसमें से दो मॉडल जो होंगे वो प्रो वर्जन्स होंगे, जो एक नए कलर डार्क ब्लू कलर के साथ आएंगे। और जो प्रो वर्जन है उनका स्क्रीन साइज़ होने वाला है 6.1 इंच का और 6.7 इंच का। 6.7 इंच का स्क्रीन अगर होता है तो वो अभी तक का सबसे सबसे बड़ा डिस्प्ले वाला आईफोन होगा, क्योंकि अभी भी iPhone 11 प्रो मैक्स जो है वो सबसे बड़ा 6.5 इंच स्क्रीन डिस्प्ले पे ही आता है। तो अब 6.7 इंच काफ़ी अच्छा हो सकता है, काफ़ी नया हो सकता है आईफोन के लिए। और जो दो बेसिक मॉडल्स हैं वो तो 5.4 इंच और 6.1 इंच के स्क्रीन के साथ होंगे। चारों के चारों आईफोन्स 5G पे होंगे। रिपोर्ट्स के मुताबिक apple ने अपने सप्लायर को बोल दिया है कि इस साल कम से कम 75 मिलियन आईफोन्स 5G iPhones produce करने हैं उसके सप्लायर को। इसके अलावा apple काम कर रहा है एक छोटे homepod पे भी, और पहला ओवर the year headphone जिसमें बीट्स की ब्रांडिंग नहीं होगी। उसके अलावा apple नए apple टीवी पे भी काम कर रहा है जिसमें फास्टर प्रोसेसर होगा और अपग्रेडेड रिमोट होगा। हालांकि ये जो टीवी वाला न्यूज़ है वो हो सकता है इस साल नहीं भी लॉन्च हो apple की तरफ से। ये सब apple ने अभी नहीं कहा है, पर रिपोर्ट्स के मुताबिक ऐसा हो सकता है। देखते हैं apple क्या अपडेट्स लेके आता है। जो भी अपडेट्स होगा मैं आपको बताता रहूँगा। और आपका क्या कहना है इस न्यूज़ के बारे में कमेंट करके ज़रूर बताएं। दोस्तों अगला अपडेट है sennheiser की तरफ से। sennheiser ने अपने ट्रू वायरलेस ईयरफोन्स का लॉन्च अनाउंस कर दिया है यूरोप में, जो कि हैं cx400bt, जो कि आएंगे एक सेवन मिलीमीटर डायनेमिक ड्राइवर्स के साथ। कलर देखने को मिलेगा ब्लैक और वाइट, और sennheiser इसको मार्केट कर रहा है everyday earphone for casual listeners बोल के। आउटर सेक्शन में हमें देखने को मिलेगा touch ID for calls, music playbacks और वॉइस असिस्टेंट। एक एक चार्ज में अप टू सेवन आवर्स की बैटरी लाइफ देखने को मिलेगी और चार्जिंग केस के साथ अप टू ट्वेंटी आवर्स की बैटरी लाइफ एक्सपेक्ट की जा रही है। ये 15 सितंबर में इसका यूरोप में सेल शुरू हो जाएगा। एक्सपेक्टेड प्राइस है 199 यूरोज़, जो कि हो गया लगभग साढ़े सत्रह हज़ार रुपये। वैसे इस प्राइस में सैमसंग का बड्स लाइव और इसके आसपास apple एयरपॉड्स भी आ जाते हैं। वैसे sennheiser अच्छी कंपनी है, पर इनके साथ कम्पीट कर पाती है या बेहतर निकल के आता है पता नहीं क्या है, जो भी होगा देखते हैं। इंडिया में कब आएगा ये प्रोडक्ट अभी कोई अपडेट नहीं है, पर देखते हैं इंडिया में कब तक आता है। आपको क्या लगता है कमेंट करके ज़रूर बताएं।